तो एक ही रात में 35 भूमिहारों को खत्म कर दिया गया। कहानी आपने बहुत सुनी होगी, कहानी हम भी सुनाएंगे, लेकिन यह भी बताएंगे कि आखिरकार राष्ट्रपति जो उस समय तत्कालीन राष्ट्रपति थे प्रणब मुखर्जी, उन्होंने इस फैसले को, मतलब कि जो आरोपियों को फांसी की सजा दी गई, उसको पलट क्यों दिया। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने अपनी किताब में इस बात का जिक्र किया है और अपनी किताब में उन्होंने क्या लिखा है और उन्होंने ऐसा क्या पाया कि तमाम आरोपियों को फांसी के सजा से मुक्त कर दिया, उनकी सजा को माफ कर दिया। बारह नरसंहार आपने इसके बारे में जानते होंगे, आप लोग इसके बारे में सुने भी होंगे कि 35 भूमिहारों को 12 तारीख की आधी रात के बाद और 13 तारीख जब शुरू हो रहा था तब उस रात को गया जिले के 12 गांव में तांडव हुआ था। तांडव ऐसा कि एक ही गांव में एक ही जाति के 35 लोगों का हाथ पांव बांध दिया गया, उनको उनके घर से दूर एक नहर के किनारे ले जाया गया, वहां पर ले जाकर सबके गले को काट दिया गया। आगे हम पूरी कहानी बताएंगे, उससे पहले अपना परिचय दे देते हैं। हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप अभी जनता जंक्शन देख रहे हैं।
सीबीएसई, आईसीएसई, बिहार बोर्ड के बच्चे जिन्हें क्लास 11th ट्वेल्थ के साथ ही सीए, सीएस, सीएमए, सीयूईटी तथा आईपीएमएटी की परफेक्ट तैयारी करनी है, वो अभी आए वीएम कॉमर्स एकेडमी, जहां लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के माध्यम से आपके टीचर्स आपकी पढ़ाई, डाउट्स क्लियर और काउंसलिंग करवाएंगे। एडमिशन शुरू हो गए हैं, सभी डिटेल्स और फोन नंबर स्क्रीन पर उपलब्ध हैं। जल्दी करें क्योंकि सीट्स आर लिमिटेड.
सबसे पहले अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे कि बारह नरसंहार क्या, तो यहां पर आप देखिए, यहां पर लिखता है कि किल्ड 35, यहां पर लिखा है कि 35 जो लोग हैं वो मारे गए थे। अब 35 क्या थे, तो पैंतीसों के पैंतीसों जो थे वो Bhumihar थे, वो पैंतीसों के पैंतीसों Bhumihar थे। यहां पर 12 विलेज के बारे में लिखा है कि गया डिस्ट्रिक्ट बिहार में 12 विलेज पड़ता है, 12 गांव का नाम है, उसमें 35 भूमिहारों की हत्या हुई थी। हमारे इस बगल में आप इस तस्वीर को देखिए, ये तस्वीर उस वक्त की है जब घटना हुआ था। घटना की एक कहानी है कि उसमें लालू यादव की सरकार हुआ करती थी। कहा जाता है कि 12 में 35 भूमिहारों को खत्म कर दिया गया था। 12 तारीख की रात को कहानी शुरू हुई थी, 13 तारीख को ही पूरी की पूरी कहानी की समाप्ति हुई थी। और लालू यादव उस समय सरकार में थे और उनका कोई भी विधायक, उनका कोई भी मंत्री वहां पर पहुंचा नहीं था। आज के दौर को आप याद कीजिए कि अगर कहीं दो आदमी, तीन आदमी या एक भी आदमी की हत्या होती है और उसको अगर जाति वाला ठप्पा लगता है तो वहां पर बड़े-बड़े नेता पहुंचते हैं, विधायक मंत्री वहां पर पहुंचते हैं। उस वक्त बिहार में लालू यादव की सरकार थी, एक भी विधायक, एक भी मंत्री वहां पर उस वक्त पर नहीं पहुंचा। ये बारह नरसंहार की कहानी है। आगे हम आपको सब कुछ एक एक करके बताएंगे। आप देखिए, गांव में आज के समय में जो है कि वहां पर लोगों का एक शहीद स्मारक बना दिया गया है। वहां पर लिखा है कि बारह दो, मतलब कि बारह तारीख दूसरा महीना उन्नीस सौ बानवे में पूरी की पूरी घटना हुई। वहां पर उन पैंतीस लोगों के नाम को लिखा गया है, बताया गया है कि उन 35 लोगों में कौन कौन थे, पूरा का पूरा नाम लिखा है। हम एक आध नाम पढ़कर सुना दें तो रामेश्वर सिंह और इसी प्रकार से तमाम नामों, नामों को यहां पर एक एक करके लिखा गया है।
इसके बारे में एक और कहानी कही जाती है कि घर की महिलाएं जो थी उस वक्त पर अपने घर के पुरुषों को बचाने के लिए आगे आने लगी। तब उस समय नक्सलियों ने बंदूक का जो बट होता है उससे महिलाओं को मारना शुरू कर दिया। जो लड़कियां थी, जो महिलाएं थी, जो बच्चे थे, वो वहां से नक्सलियों के डर से छितर बितर होने लगे, भागने लगे। अब उनका टारगेट क्या था कि गांव के जितने पुरुष हैं उनको एक एक करके पकड़ा जाए। बताया गया कि बारह गांव का जो पश्चिमी हिस्सा है उधर से हमला शुरू हुआ। वहां पर एक एक घर में जो लोग बाहर सोए हुए थे, अंदर सोए हुए थे, जो लोग मिलते गए उनको नक्सलियों ने पकड़ा, पकड़कर उनका हाथ पांव बांधा गया। उसके बाद से वहां के आगे हमने आपको ये तस्वीर दिखाई कि इधर एक नहर पड़ता है, उसी नहर के किनारे सबको ले जाया गया और उसी नहर के किनारे सबको लाइन से खड़ा किया गया या लिटाया गया। अब वहीं से पूरी कहानी की शुरुआत होती है। वहां पर एक एक करके नक्सलियों ने एक एक व्यक्ति को खत्म किया, लाइन बाय लाइन सब कुछ किया जा रहा था। कितनी दर्दनाक होगी वो घटना, आप अंदाजा लगाइए कि 35 लोग थे, जाति के नाम पर लड़ाई थी, 35 के 35 Bhumihar थे, 35 भूमिहारों को एक ही रात में बिहार में खत्म किया गया और सरकार का कोई मंत्री, सरकार का कोई विधायक वहां पर जाता नहीं है। अब इसकी अगली कहानी पर आ जाइए। अगली कहानी है राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी। तत्कालीन राष्ट्रपति जब सजा चल रहा था तो उस वक्त जो प्रणब मुखर्जी थे वो भारत के राष्ट्रपति थे। अब प्रणब मुखर्जी ने क्या किया तो इस केस में 12 या 13 लोगों पर चार्जशीट दायर की गई थी। अब उन 12-13 लोगों को फांसी की सजा हुई। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी थे। राष्ट्रपति का पावर होता है कि वो किसी की भी फांसी की सजा को माफ कर दे। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के पास ऐसा ही एक याचिका पहुंचता है। इन जो, जो आरोपी थे उन्होंने अपने लिए माफी की मांग की थी। अब इसके बाद प्रणब मुखर्जी अपनी किताब में इसका जिक्र करते हैं। वो कहते हैं कि एक बड़ा महत्वपूर्ण केस था फरवरी उन्नीस सौ बानवे का। यहां पर देखिए उन्नीस सौ बानवे का जिक्र करते हैं कि फरवरी उन्नीस सौ बानवे का केस था जहां 12 गांव में ऊंची जाति के करीब 3 दर्जन ग्रामीणों को क्रूरता से हत्या कर दी गई थी। वो जिक्र करते हैं कि ऊंची जाति के, और हम जाति का भी जिक्र करते हैं कि Bhumihar जाति के सारे लोग थे, 35 लोग थे, उनको एक ही रात में खत्म कर दिया गया। अब प्रणब मुखर्जी इसके बाद क्या लिखते हैं कि 36 लोग इसमें आरोपी थे, 36 में से 13 लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल हुई। अब 13 लोगों को फांसी की सजा हुई, पुलिस ने चार्जशीट दाखिल किया। अब प्रणब मुखर्जी सबसे नीचे लिखते हैं कि ये हत्यारे एक अलग अपवाद स्वरूप मनोस्थिति में थे, कोर्ट का भी यह ऑब्जर्वेशन था। और प्रणब मुखर्जी के अनुसार इसी कारण हमने फांसी की सजा पर रोक लगा दी, हमने उनकी सजा को माफ कर दिया। उन्नीस सौ बानवे की कहानी है जब बारह नरसंहार में, जब बिहार जातीय लड़ाइयों के आग में आप कह सकते हैं कि जल रहा था, उस वक्त पर बारह के बारह जो गया जिले में पड़ता है वहां के पश्चिमी हिस्से पर गांव के हमला होता है। वो गांव Bhumihar बाहुल्य था और उसी चीज का जिक्र राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी अपनी पुस्तक में करते हैं, जिसमें वो लिखते हैं कि उन्नीस सौ बानवे के फरवरी का मामला था, हमारे पास वो मामला आया, हमसे कहा गया कि इन लोगों को फांसी हुई है और उन लोगों ने अपने लिए क्षमा मांगी थी। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी कहते हैं कि हमने क्षमा दे दिया क्योंकि वो लोग एक विशेष अपवाद की स्थिति से गुजर रहे थे और प्रणब मुखर्जी के अनुसार उन्होंने इसीलिए फांसी की सजा को रोक दिया। फिलहाल 35 भूमिहारों की एक ही रात में हत्या, बारह नरसंहार जब हुआ था उसके बाद से पूरा देश हिल गया था, पूरे देश में भूचाल आ गया था। बिहार की कहानी हमने बताई कि बिहार में लालू यादव की सरकार थी, एक भी मंत्री और एक भी विधायक कहा जाता है कि उस गांव में देखने तक नहीं गया, क्योंकि उस समय के हिसाब से पॉलिटिकली करेक्ट होना लालू यादव के लिए ज्यादा जरूरी था कि वो राजनीतिक रूप से अपने आप को सिद्ध करें कि हम अपने स्टैंड पर खड़े हैं, और ऐसा लालू यादव ने किया। फिलहाल 12 रात तारीख की रात को सब कुछ शुरू हुआ, 13 तारीख को खत्म हुआ और 14 तारीख होते होते खबर पूरे देश में फैल गई। और आज 14 फरवरी है, तो हम उन्हें आपको बारह नरसंहार की पूरी की पूरी कहानी सुनाई। बाकी बारह नरसंहार के ऊपर आपकी क्या प्रतिक्रिया है उसे आप बताइएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। तमाम जानकारी हम इसी प्रकार से आपके माध्यम आ, आप तक पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। बैक कैमरे के पीछे विशाल खड़े थे और मेरा नाम मोहित कुमार सिंह है। बहुत बहुत धन्यवाद।